बिल्कुल। ऑनर्स वाले जितने भी बच्चे हैं उनका रेगुलर दोनों का पेपर सेम ही होता है, सेम टाइम पे होता है इनफैक्ट। अब यहाँ पे तीन तरीके के बच्चे बैठे हो सकते हैं। एक हो सकते हैं आपका रेगुलर कॉलेज का, एक हो सकता है आपका नॉन कॉलेज का, एक हो सकता है एसओएल जो school of open learning department है। इन तीनों में बेसिकली कोई फर्क नहीं है। रेगुलर कॉलेज वाला बच्चा रेगुलर कॉलेज जाएगा, नॉन कॉलेज में सिर्फ गर्ल्स के लिए यहाँ पे सिर्फ b.com प्रोग्राम होता है, b.com ऑनर्स नहीं होता। तो नॉन कॉलेज वाले जो हैं स्टूडेंट उनको सिर्फ वीकली वीकेंड पे बुलाया जाता है। वो हर कॉलेज का अलग होता है, किसी कॉलेज में संडे का प्रोविजन होता है, किसी कॉलेज में सैटरडे में। और जितने दिन रेगुलर कॉलेज वालों की छुट्टी पड़ जाती है एग्जाम देने के बाद या कोई भी वेकेशन, तो नॉन कॉलेज वालों का रेगुलर क्लास हो जाता है। सर रेगुलर कॉलेज वाले का भी अटेंडेंस कंपलसरी है, नॉन कॉलेज वाले का भी अटेंडेंस कंपलसरी है। विदाउट अटेंडेंस आपको एडमिट कार्ड नहीं मिलेगा। एडमिट कार्ड मतलब जब पेपर देने जाते हो, जिसे रोल नंबर कहते हैं, ट्वेल्थ क्लास अभी दे के आए हो तो उसकी बात कर रहे हैं। अब बात कर लेते हैं school of open learning. School of open learning की भी क्लासेस होंगी, संडे संडे क्लासेस लगेंगी, लेकिन उसके अंदर क्लास में जाना या ना जाना कंपलसरी नहीं है, वो आपकी इच्छा है। किस कॉलेज में रेगुलर वालों का तो जो कॉलेज गए उसमें, नॉन वाले का जहां पे सेंटर लिया है वो एसओएल वालों का एक नोटिफिकेशन आएगा, उसके अकॉर्डिंगली उनको सेंटर अलॉट कर दिया जाएगा। नियर बाय दो तीन कॉलेज ऑप्शन में देंगे, वहां पे किसी में भी जा सकते हैं। अब बात करते हैं असाइनमेंट। नॉन कॉलेज में भी अब असाइनमेंट होंगे, रेगुलर में भी असाइनमेंट होंगे और स्कूल ऑफ ओपन लर्निंग के अंदर भी अब असाइनमेंट होंगे। काफी सारे बच्चे ना सोचते हैं कि ग्रेजुएशन कर रहे हैं तो ग्रेजुएशन करने के साथ मैं एक चीज सिंपल सी बात करूं तो ग्रेजुएशन एक ऐसा एजुकेशन है इंडिया के अंदर जिसका कोई फायदा नहीं और बहुत फायदा है। अगर आपने ग्रेजुएशन नहीं किया तो आप एंट्री नहीं कर सकते, और सिर्फ ग्रेजुएशन किया तो कुछ कर नहीं सकते। अगर आप ग्रेजुएट हो जाओ और बोलो मैं ग्रेजुएशन कर रखा है तो मुझे नौकरी चाहिए, तो नॉट पॉसिबल। साथ के साथ स्किल एनहांसमेंट भी करना पड़ेगा। तो डीयू उसी पे काम कर रहा है कि आपको सिर्फ और सिर्फ कोर सब्जेक्ट ना पढ़ाया जाए, स्किल के साथ साथ स्किल एनहांसमेंट की भी कुछ चीजें दी जाए। तो करना मैंडेटरी है, लेकिन इसके साथ साथ अब कुछ बच्चे, मैं सबसे पहले बता देता हूं, दिक्कत यह होती है कि कुछ बच्चे ना स्टार्टिंग से कुछ एडिशनल सब्जेक्ट्स लेके चलते हैं। सर क्या एडिशनल सब्जेक्ट, जैसे मैं बात करूं कुछ एक्स्ट्रा कोर्स, एक्स्ट्रा कोर्सेज लेके चलते हैं। मैं सिलेबस का भी डिस्कस करूंगा। अब आपके ना सात पेपर हैं, जो कि शायद आपने ग्यारहवीं बारहवीं मिला के दिए हो, लगभग लगभग उतना ही हो जाता है। और ये एक साल का पेपर नहीं है, आपका सेमेस्टर चलेगा, क्योंकि अभी आप आए हो तो सारी चीजें देखो, कुछ बच्चों को पता भी है, कुछ बच्चों को नहीं भी पता है। तो बेसिकली हमारा जो ग्रेजुएशन है ना, जो ग्रेजुएशन वो तीन सालों का होता है। अगर मैं b.com की बात करूँ तो सर तीन साल का है, चार साल वगैरह वाली बातें आ रही है वो बाद के बाद देखेंगे। इसके अंदर तीन ईयर होते हैं, जिसको बोलते हैं हम फर्स्ट, जिसको बोलते हैं हम, और लास्ट होगा सर इसके अंदर भी क्या रहता है हमारा सेमेस्टर रहता है। इसके अंदर भी देखा जाए तो सेमेस्टर रहता है। यहाँ पे दो सेमेस्टर होंगे, एक होगा सेमेस्टर वन और सेमेस्टर टू, सेम यहाँ पे आ जाएगा सेमेस्टर थ्री और सेमेस्टर सेम यहाँ पे आ जाएगा सेमेस्टर फाइव और सेमेस्टर सिक्स। पेपर जो हमारे चलते हैं ओड इवन के कॉन्सेप्ट में चलता है। नॉर्मली पहला एग्जाम हमारा जो कंडक्ट होता है ऑलवेज हमेशा वो होता है दिसंबर में, जो कि सेमेस्टर वन होता है, और फिर तीन भी होगा उसके साथ, और फिर फाइव भी होगा। यानी आप वन दे रहे हो, कुछ बच्चे आपसे सीनियर होंगे जो सेकेंड ईयर में पहुँच गए होंगे तो वो कौन सा देंगे, सेमेस्टर वन दे रहे होंगे, और उससे भी जो सीनियर होगा वो कौन सा दे रहे होंगे, सेमेस्टर पाँच दे रहे होंगे। एक पेपर ये कंडक्ट करते हैं जून में। जब ये पेपर जून में कंडक्ट करते हैं तो उस सिचुएशन में क्या होता है इनका कि इनके पास सेमेस्टर कौन कौन से होगा आपका, दो, चार और छह। यानी आपका जून में जो पेपर होता है वो सेमेस्टर वन वाले होंगे, फर्स्ट ईयर वाले कौन सा पेपर दे रहे होंगे, और सेकंड ईयर वाले कौन सा दे रहे होंगे, और थर्ड ईयर वाला दे रहे होंगे ये, ठीक है। हालाँकि कोविड की वजह से डिले है, यानी आपका पेपर तो सर दिसंबर में होना चाहिए, नहीं हो रहा, तो डीयू ने क्या करा, इस पेपर को पोस्टपोन करके कहाँ कर दिया। लेकिन एक के साथ जो तीन है ना, एक के साथ कौन सा होता है तीन, तीन अभी चल रहे हैं पेपर, और पाँच के भी चल रहे हैं, कल भी पेपर है एक पाँच के। तो ये वाले तो पुराने बिना कोविड के, आपका रिजल्ट भी लेट आया, वो तो अपने शेड्यूल पे है, आपको थोड़ा सा एक्सटेंशन करके मार्च कर दिया गया। सर अगर मार्च कर दिया गया तो अगला सेकंड सेमेस्टर कब आएगा आपका बताओ? जुलाई। लेकिन टाइम तो मिला नहीं जून जुलाई में, मार्च के बाद अप्रैल मई, तो वो जो सेकंड सेमेस्टर होगा ना उसके अंदर फिर आपको एक्सटेंशन दिया जाएगा, शायद वो अगस्त में होगा।
मतलब इतना टाइम दिया जाएगा। फिर आपका थर्ड सेमेस्टर कब होना चाहिए? वो दिसंबर या जनवरी में ले लेंगे। यानी सर 2022 के अंदर आपको तीन सेमेस्टर देने हैं। सेमेस्टर वन, हाँ सॉरी तेईस के अंदर सेमेस्टर वन, सेमेस्टर टू और सेमेस्टर थ्री। बच्चों को इससे अवेयर होना पड़ेगा, नहीं तो वो क्या करते हैं, डेढ़ साल का कुछ बच्चे कंप्यूटर कोर्स ज्वाइन कर लेते हैं, कुछ और किसी करिकुलम में लग जाते हैं, तो उनका वो पैसा वेस्ट हो जाएगा। मैं पहले बता दूं सर, सेमेस्टर वन के अंदर पता है कितने सब्जेक्ट हैं? सात। अब ऐसा नहीं है कि कुछ ऐसा बच्चे सोच लेते हैं फर्स्ट टर्म में हमारे जितने सब्जेक्ट है आधा सिलेबस अभी आ गया और आधा क्या आता था बाद में, यहाँ ऐसा नहीं है। सेमेस्टर वन के अंदर कितने सब्जेक्ट है आपके साथ, यहाँ पे नए सात सब्जेक्ट आएँगे, नए बिल्कुल नई किताबें, नई रजिस्टर, सब कुछ नई। यानी कितने सब्जेक्ट हो गए आपके एक साल में? चौदह सब्जेक्ट। हम वैसे अभी कितना पढ़ते आए हैं? पांच या छह, यानी आपने दो साल में भी चौदह सब्जेक्ट, ग्यारहवीं बारहवीं को भी मिला दो तो चौदह सब्जेक्ट आपने नहीं पढ़े हैं। समझ रहे हो ना बात को? अब आपके 2023 के अंदर कितने सेमेस्टर होंगे? एक भी दोगे, दो भी दोगे, और तो कितने पेपर हो गए? 21 पेपर 2023 में आपको क्वालिफाई करने हैं। तो आप समझ सकते हो कि 21 पेपर हैं तो दूसरे काम कैसे कर सकते हो? Not possible. Computer course time ही नहीं मिलेगा सर आपको। साथ के साथ अब बात करते हैं, बच्चों के मन में डाउट रहता है, सर हमारे पास सात पेपर हैं, एक दो तीन चार पांच छह सात। स्कूल में तो किसी पेपर में पास नहीं होते थे तो आ जाती थी कंपार्टमेंट, और हम जब तक कंपार्टमेंट को पास नहीं करते थे तब तक हम अगले क्लास में नहीं जाते थे। यही रहता था ना, ग्यारहवीं में कंपार्टमेंट आए, फिर कुछ दिनों के बाद कंपार्टमेंट का पेपर होता था और फिर हम क्या करते थे, उसको देने के बाद पास हो गए तो ठीक, नहीं तो फिर दोबारा ग्यारहवीं करना पड़ता था। यहां पे सात में से मान लो किसी भी पेपर में नहीं पास होते, मान लेते इसमें आप फेल हो गए, तो आपकी आएगी तो कंपार्टमेंट, जिसका थोड़ा मॉडर्न नेम रख दिया गया, जिसको बोलते हैं ई आर, एसेंशियल रिपीट, जिसको बोलेंगे ई आर, एसेंशियल रिपीट। लेकिन फर्क इतना है कि आपको सेमेस्टर नंबर टू के अंदर भेज दिया जाएगा, यानी एक पेपर में फेल हो गए आप, आपको सेकंड सेमेस्टर में प्रमोट कर दिया जाएगा। अब जो पहले पेपर में आप फेल हुए, जब तीसरे का पेपर होगा तो इस पेपर को, चौथे नंबर पेपर को तीसरे सेमेस्टर के साथ देने होंगे। तीसरे के तो साथ ही है, एक और आ जाएगा।
मतलब यहाँ पे आपको प्रमोट कर दिया जाता है, लेकिन जब आपको ट्वेल्थ का सर्टिफिकेट तो एक साल में मिल जाता है, लेकिन ग्रेजुएशन का सर्टिफिकेट हालाँकि अब कर दिया है, हर साल देंगे हम, लेकिन मान के चलो आप तभी ग्रेजुएट मानोगे फाइनली जब आप कब क्या कंप्लीट कर लोगे, फाइनल ईयर। जब आप फाइनल ईयर कंप्लीट कर लोगे तब मिलेगा। और फाइनल ईयर में जितने भी सब्जेक्ट है, कितने सब्जेक्ट है हमारे टोटल, मैं फर्स्ट सेमेस्टर के बेसिस पे अंदाजे से बोल रहा हूँ, फर्स्ट सेमेस्टर के बेसिस पे, क्योंकि सात सब्जेक्ट है और सेमेस्टर छह है, तो कितने हो गए, तो बयालीस सब्जेक्ट जब तक पास नहीं कर लेते तब तक आपको फाइनल ईयर की डिग्री यानी ग्रेजुएशन की डिग्री नहीं मिलेगी। तो यानी अगर पहले सेमेस्टर में जो बच्चा फेल हुआ किसके साथ देगा, तीसरे का साथ, और जो अगर तीसरे में भी पास नहीं हुआ तो देगा पांचवे का साथ, ऐसे चलेगा ओडी वन, जो कि आपको थोड़ी बहुत देखो बेसिक चीजें हैं, पता होना बहुत जरूरी है। नहीं पता होगा तो बच्चे सोचते रहते हैं अब क्या करे नहीं करे, वो बहुत जान खाते हैं फिर बाद में। तो बड़ी बेसिक सी चीजें हैं ये जो कि आपको पता होना चाहिए। ये हमारा पूरा सेमेस्टर वाइज सिस्टम चलेगा हमारा। सर सेकंड सेमेस्टर में भी अकाउंट्स पढ़ेंगे, छह के छह सेमेस्टर में अकाउंट्स आएँगे आपके, ऐसा कोई सेमेस्टर नहीं है जहाँ पे आपका अकाउंट्स नहीं आएगा। लेकिन हाँ, यहाँ पे आपके दूसरा अकाउंट होगा, आगे कॉर्पोरेट अकाउंट होगा, फिर कॉस्ट अकाउंट होगा, फिर फाइनेंशियल मैनेजमेंट होगा, फिर मैनेजमेंट अकाउंट होगा, फिर इनकम टैक्स होगा, जीएसटी, मतलब के हर एक सब्जेक्ट में उन्होंने दिए हैं पढ़ने के लिए। ऐसा नहीं है कि आप सिर्फ अभी पढ़ोगे, ठीक है। चलिए सिलेबस की बात कर लेते हैं। हमारा जो सिलेबस है, मेन मुद्दे की बात यह है कि हम अगर बात करें तो financial account के केस के अंदर हमारे पास सिलेबस आपके सामने गिवन है। सर एग्जाम कितने नंबर का आएगा ये भी बता दो। सर आपका एग्जाम जो आएगा ना वो आएगा 75 मार्क्स का। सर 75 क्यों? 100 का पेपर नहीं आता कॉलेज के अंदर। कॉलेज के अंदर पेपर ही डिजाइन होता है 75 का। जैसे हमें फर्स्ट से लेके ट्वेल्थ तक तो हमने देखा भैया कोई भी पेपर हो कितने नंबर का आ रहा है, 100 का आ रहा है। सारा पेपर कितने का आ रहा है, 100 का। अब वो 100 का ट्रेंड चेंज हो जाता है, अब उसको क्या कर देते हैं 75 का। सर 75 का अगर पेपर आएगा तो कितने क्वेश्चन आएँगे पेपर में? जैसे कि आपने ट्वेल्थ में देखे होंगे 30-30 क्वेश्चन, 35-35 क्वेश्चन भी आए हैं। आपके क्वेश्चन आएँगे, नंबर ऑफ क्वेश्चन की मैं बात करूँ जो आपको करना है सिर्फ फाइव, पाँच ही क्वेश्चन आएँगे पूरे पेपर में। यानी सिंपल सी बात है, एक क्वेश्चन और इनटू में पाँच। तो अगर पंद्रह नंबर का सवाल आ रहा है आपके एग्जाम में तो एग्जाम का क्वेश्चन का लेंदी भी होगा वो। अब वहाँ पे तो सर तीस क्वेश्चन आते तो, तो बीस तो एमसीक्यू हो गए एक एक नंबर वाले।
ठीक है ना? लेकिन यहाँ पे आपके फुल फ्लेज क्वेश्चन आएंगे आपके। पहले तो ये पांच क्वेश्चन आएंगे, हालांकि आपको आएंगे दस क्वेश्चन। कैसे दस क्वेश्चन होगा आपका? फर्स्ट क्वेश्चन, इसके और में भी एक, सेकंड क्वेश्चन, इसके और में एक, थर्ड क्वेश्चन, इसके और में एक, और फोर्थ क्वेश्चन, इसके और में एक, और फिफ्थ क्वेश्चन और इसके और में एक। तो हो गए ना दस। ये दो हो गए, इस दोनों में से कोई एक करिए, फिर इस दोनों में से कोई, और फिर इस दोनों में से कोई एक। तो इस तरीके से आपके क्वेश्चन पेपर में आपको देखने को दस सवाल, दस क्वेश्चंस मिलेंगे। लेकिन आपको करने क्या है, कोई पांच नहीं, जो पांच करने हैं ऑप्शन वाले वो, कोई ऐसा नहीं कि दस में से कोई भी पांच करोगे। कुछ पेपर्स आपके ऐसे भी होंगे कि दस क्वेश्चन आएंगे और बोलेंगे कोई भी पांच करो, जैसे इकोनॉमिक्स में आता है। लेकिन मैं अकाउंट्स की बात कर रहा हूं, सिर्फ एफए की बात कर रहा हूं, financial account की, तो इसमें इस तरीके से आपका पूरा प्रोविजन रहेगा। पहले छोटी सी बात क्लियर है आपको। सिलेबस की बात करें सर, आपका सिलेबस पूरा रिवाइज्ड है, बिल्कुल नए पैटर्न से है, पुरानी सिलेबस में कुछ भी नहीं है, नए पैटर्न से है। आपके चैप्टर टोटल आठ हैं और मैंने सिर्फ यहां पे वही चैप्टर मेंशन किया है जो कि है प्रैक्टिकल चैप्टर, थियोरिटिकल वाला लिखा ही नहीं है यहां पे। चैप्टर कितने? आठ। डेप्रीशिएशन सर कितने नंबर का आएगा ये? और डेप्रीशिएशन का मॉडर्न नेम दे दिया गया जिसे पीपीई भी बोल देते हैं और प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट भी बोल देते हैं। पहले हमने पढ़ा था डेप्रीशिएशन, अब उसको मॉडर्न नाम दे दिया गया। आप क्योंकि आप सभी एसओएल के या फिर जो रेगुलर के इंडेक्स चेक करोगे वहां पे आपको डेप्रीशिएशन देखने को नहीं मिलेगा, प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट देखने को मिलेगा, जो कि हमारा गवर्न करता है अकाउंटिंग स्टैंडर्ड टेन। पूरा पढ़ना है, पंद्रह नंबर का सवाल आएगा इसमें। सर इसके बाद इंटेंजिबल एसेट्स, ये हमारे पास कभी था ही नहीं आज से पहले और ना कभी पढ़ा, बिल्कुल न्यू है, तो जब हम पढ़ेंगे तब जानेंगे। ये अकॉर्डिंग टू ए एस ट्वेंटी सिक्स हमें पढ़ना है। पहले सिर्फ ना हम अकाउंटिंग स्टैंडर्ड को इतना ध्यान नहीं रखते थे, हमें बस पता है कि भाई डेप्रीशिएशन है करके खत्म करो इसको, हमें क्या मतलब है कि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड लग रहा है। बस एक थोड़ा सा बताया जाता था कैश फ्लो स्टेटमेंट, कौन सा अकाउंटिंग स्टैंडर्ड लगता था कैश फ्लो स्टेटमेंट पे? ए एस थ्री। कौन सा लगता था हमारा? आपने सुना भी होगा, ए एस थ्री लगता था उस पर सिंपली। अब इसके बाद देखते हैं हम final account. सर आपने जो ग्यारहवीं क्लास में पढ़ा हुआ है वही है, सवाल पंद्रह नंबर का इसमें से भी आएगा और थोड़ा सा एक्स्ट्रा है इसके अंदर।
मतलब इसके एडजस्टमेंट और एक्स्ट्रा हो जाएंगे थोड़े, समझ रहे हो। नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन आप तो पढ़ नहीं पाए क्योंकि सिलेबस में से शायद कट गया था या था आपके, था। तो जो नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन पढ़ा था वो सिर्फ आपने एक फेज पढ़ा था, इसके तीन फेज होते हैं टोटल, जिसमें से दो फेजेस होते हैं वो इसमें और सीखेंगे हम, ठीक है ना। सिर्फ आपका एक पार्ट था। सर ज्यादा से ज्यादा मान के चलो इन दोनों में चॉइसेस आते हैं ज्यादा से ज्यादा। तो हमारा ये चैप्टर पंद्रह का हो गया, ये भी पंद्रह का हो गया। इसके बाद ब्रांच, सर ब्रांच अकाउंट आपके लिए बिल्कुल न्यू है, आज से पहले पढ़ा नहीं है तो डिस्कस करके भी फायदा नहीं है। ब्रांच अकाउंट आपका है, ये भी पंद्रह नंबर का सवाल पूछा जाएगा। तो आप देखो तीन क्वेश्चन आपके बन चुके हैं, पंद्रह पंद्रह तीस पैंतालीस के, और दो क्वेश्चन आपका आ गया डिपार्टमेंट और ब्रांच, इन दोनों में ज्यादा से ज्यादा समझ के चलो चॉइस आएगा। इसके बाद इन्वेंट्री, लीज, ये मान के चलो पंद्रह नंबर का आ गया। कितने क्वेश्चन हो गए? पंद्रह पंद्रह कितने निपट गए? चार। कितने नंबर का हो गया? साठ। अब हमारे पेपर कितने नंबर का आएगा? सेवेंटी फाइव। एक क्वेश्चन तो अभी भी रह गया सर, वो आएगा थ्योरी। थ्योरी में क्या है आपके? सारा का सारा एएस, सारा का सारा आईएफआरएस, बेसिक कॉन्सेप्ट सिर्फ, सारा का सारा एएस नाइन, और क्या है हमारा जो आपने ग्यारहवीं क्लास में पढ़ा था अकाउंटिंग एंटिटी, बिजनेस एंटिटी, या फिर आपने पढ़ा था prudence principle, historical cost, going concern, तो जितने प्रिंसिपल और अजम्पशन थे तो वो इन सभी में से कोई सा एक क्वेश्चन कितने का आ जाएगा, और may be possible in practical में से एक पंद्रह का थ्योरी भी बना दे। तो ओवरऑल आपका एग्जाम का पैटर्न ये रहने वाला है। और आपके सब्जेक्ट, सर हम पढ़ेंगे किससे, किताब कौन सी होगी, बुक कौन सी होगी? तो हमारा जो बुक होगा, बुक के राइटर का नाम है, ऑल ओवर दिल्ली यूनिवर्सिटी में सिर्फ वन एंड वन एक ही बुक चलता है, जे आर मोंगा। बुक का नाम भी लिख लीजिए आप। मैं इसी बुक को प्रेफर करूंगा और इसी बुक के क्वेश्चंस भी मैं सारे के सारे करवाऊंगा, ताकि जो बच्चे, जितने बच्चे लाइव होते हैं तो लाइव वाले बच्चों को ये ना लगे कि हमारी पढ़ाई कहीं और से चल रही है। तो बुक आपको बाय करना है J R Monga. Sir latest edition लेना है क्योंकि आपका सिलेबस नया है, कुछ दुकानदार हो सकता है आपको पुराने वाला दे दे, तो उस केस में आपके लिए वो इररेलेवेंट है, बेकार है वो। तो आपको बोलना है सर नई वाली बुक दो, जो नई वाली एडिशन आए, देख समझ के लेना। BCom प्रोग्राम की जो बुक है उसके ऊपर एमआरपी 650 का है, ऑनर्स वाले पे भी अप्रॉक्स 650 का ही होगा। आप अपने हिसाब से देख लीजिए कि प्रोग्राम और ऑनर्स वाले में से कौन सा दुकानदार कितने रुपए का डिस्काउंट देता है, वो आपके ऊपर है। मैंने एमआरपी बता दी आपको।
प्लस इसके साथ साथ अभी आप ट्वेल्थ पास करके आए हो, कॉलेज के अंदर बच्चा जब तक पास्ट ईयर के क्वेश्चन नहीं कर लेता पास हो ही नहीं सकता। पास्ट ईयर का यानी पिछले साल जो पेपर में आया है। लेकिन सर आपका सिलेबस तो बना भी है, तो आपसे पहले तो किसी का होगा नहीं। तो जो इस ये चैप्टर पहले भी था, ये सारे चैप्टर पहले थे, तो इस चैप्टर से जो एग्जामिनर ने क्वेश्चन बनाए वही क्या होते हैं, रिपीट होते हैं। तो हमें इसके साथ साथ टेन ईयर भी करना होगा। अब जो बच्चे रेगुलर हैं, नॉन कॉलेज हैं, अभी अभी नया नया है, अभी तक गए नहीं हो, इस कॉलेज में जाओगे पता चल जाएगा फटाफट। जितने भी थ्योरी होते हैं हर बच्चा ये जरूर लेता है, हर बच्चा लेता है ये। सर अभी आपको टेन ईयर नहीं लेना है, क्योंकि ये जो टेन ईयर है जो राइट होता है वो शिवदास का आता है। आप अपने सीनियर वगैरह से पूछोगे तो अभी तक टेन ईयर मैंने बनाया नहीं है, इसके अंदर जितने भी नोट्स डलते हैं वो मेरे नोट्स डलते हैं उसमें। तो अभी तक मैंने टेन ईयर बनाया नहीं है, तो दस से पंद्रह दिन तो मुझे खुद उसमें सारा अपडेट करने में लगेगा, नए जीएसटी भी आएँगे, नए सिरे से सवाल भी आएगा, तो अभी आपको मार्केट में टेन ईयर मिलेगा नहीं। तो अभी फिलहाल आपको क्या खरीदना है, सिर्फ जब मार्केट में टेन ईयर प्रिंट होके आ जाएगा तो मैं आपको बता दूँगा कि आपके मार्केट में आ चुका है, आप जाके बाय कर सकते हैं। सर टेन ईयर में से भी सवाल करेंगे कि बिल्कुल पहले हम पूरा जे आर मोंगा खत्म करेंगे क्वेश्चंस, उसके बाद टेन ईयर के पास्ट ईयर के सारे क्वेश्चंस करेंगे। अगर ये दोनों चीजें कर लेते हैं तो हमारे सेवेंटी फाइव आने से कोई नहीं रोक सकता। डीयू के अंदर कहना होता है कि भाई नहीं आते, बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं मेरे जिनके आउट ऑफ मार्क्स आए हैं। सर आपके कॉलेज के अंदर होंगे बहुत सारे बच्चे जिनके आउट ऑफ मार्क्स आए हैं, तो आपके नंबर इजीली गेट किए जा सकते। पंद्रह नंबर का सवाल होता है, गलती के कहीं चांस नहीं होते, अगर पूरा आपने ठीक से किया, नोट वगैरह सब कुछ ठीक दिया तो पूरे मार्क्स आपको मिल जाते हैं, ठीक है ना। दूसरी बात, अब असाइनमेंट की बात करते हैं। इस अकाउंट्स में असाइनमेंट नहीं है एसओएल वाले स्टूडेंट के लिए और नॉन कॉलेज वाले स्टूडेंट के लिए। रेगुलर वालों के लिए इसके अंदर इंटरनल असाइनमेंट होगा और वो कॉलेज वाले तय करेंगे कि कौन सा है। एक चैप्टर मैं इसके अंदर लिखना भूल गया क्योंकि अभी तक प्रॉपर सिलेबस का क्लियरिटी नहीं है। एक सवाल यहां से भी बन जाता है, कंप्यूटर अकाउंटिंग यानी कंप्यूटराइज अकाउंटिंग लास्ट यूनिट है। सर इसमें क्या है, इसमें टैली से रिलेटेड सारी चीजें हैं, तो मैं आपको पढ़ाऊंगा ये। हाँ, इसकी नॉलेज और हिंट मैं दे दूँगा या फिर आपको रेफरेंस कर दूँगा कि भैया आप यहां से देख लीजिए, टैली आपके कॉलेज वगैरह में होंगे, उस वीडियो लेक्चर्स में बताएँगे। टैली बेसिकली आप जब तक सीखोगे नहीं, क्योंकि बहुत सारे बच्चे जो कॉमर्स के होते हैं अगर कुछ करना चाहते हैं आगे चल के तो एक कंप्यूटर कोर्स करते हैं। कंप्यूटर कोर्स के अंदर बेसिक होता है प्लस टैली होता है, ठीक है। तो जिसने बेसिक कर लिया, टैली कर लिया, वो छोटे मोटे सवाल पूछे जाएँगे, लेजर कैसे प्रिपेयर होता है, नेक्स्ट एक्स्ट्रा चीजें। तो ये आपका पूरा का पूरा सिलेबस है पूरा। टाइमिंग सर क्लास की क्या रहेगी, लाइव क्लास होगी आपकी एमडब्ल्यूएफ, छह बजे। एमडब्ल्यूएफ होगी आपकी छह बजे। अब कुछ सवाल मैं कुछ चीजें बता दूँ, क्लियरिटी कर दूँ, बच्चों को क्लियर रहे। अब बहुत सारे बच्चे लाइव में भी होते हैं, पहले यहाँ तक किसी को कोई डाउट बता दीजिए, ये पूरा क्लियर है कि हम क्या पढ़ेंगे, कैसे पढ़ने वाले हैं। चैप्टर हम फर्स्ट स्टार्ट, कोई भी जिस दिन बुक लेके आओगे अगली क्लास से हम चैप्टर स्टार्ट करेंगे, कोई भी चैप्टर स्टार्ट कर लेंगे। आप कहोगे तो final account कर लेंगे, कहोगे ब्रांच, जो भी करना होगा वो कर लेंगे। अब रहता है, ये ज़्यादातर यूजफुल है जो लाइव क्लास में बच्चे हैं, इनका सबसे मेजर इशू रहता है, या आप भी जो बच्चे ऑफलाइन हैं, आप हो जाते हो कई बार किसी ना किसी क्लास में एब्सेंट। अब ये सारे चैप्टर एक दूसरे से, जब चैप्टर स्टार्ट होता है तो ऑब्वियस है कि पीछे से लिंक होता है सारा। अगर इन केस आप एब्सेंट हो जाते हो, चाहे लाइव वाला बच्चा अगर नहीं ले पा रहा, तो मैं उनके डाउट के लिए, अगर मैं बात करूँ डाउट के लिए।